इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि ड्रॉबैक क्या है, किसको मिलता है, कैसे कैलकुलेट किया जाता है, कैसे क्लेम किया जाता है और जीएसटी रिफंड के साथ इसका क्या रिलेशन है। ये सारी कंफ्यूजन इस वीडियो में मैं दूर कर दूंगा। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपांकर और मैं पिछले आठ साल से as a customer house agent Delhi में काम कर रहा हूँ अपनी कंपनी के लिए। पोर्ट पे इंपोर्ट एक्सपोर्ट और कंप्लाइंस का पार्ट देख रहा हूँ और आप लोग देख रहे हैं स्केल पे, जहाँ पे हम बात करते हैं International Trade की और इंपोर्ट एक्सपोर्ट की। साथ ही साथ हम लोगों ने अपना एक टेलीग्राम चैनल भी शुरू किया है जिसमें हम एक्सपोर्ट से रिलेटेड सारी अपडेट आप लोगों को सबसे पहले और सबसे तुरंत आप लोगों को आप लोगों के फ़ोन तक पहुंचाने वाले हैं। तो इस ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए नीचे दिए गए लिंक पे क्लिक कर सकते हैं और जाके ग्रुप को ज्वाइन कर। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बता दूं कि ड्रॉबैक है क्या। देखिए, ड्रॉबैक जो है ये ड्यूटी रेमिशन स्कीम के अंडर में आता है। ड्यूटी रेमिशन स्कीम के अंडर में इससे पहले सिर्फ ड्रॉबैक था, अभी रिसेंटली रॉडटेप भी ऐड कर दिया गया है। और अगर आप लोगों ने रॉडटेप का वीडियो अब तक नहीं देखा तो मैंने रॉडटेप के ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है जिसके ऊपर मैंने रॉडटेप से रिलेटेड सारी क्वेश्चन और सारी कंफ्यूजन दूर की है। पूरी डिटेल वीडियो आप जब जाके उस वीडियो को भी देख सकते हैं, आप लोगों को बहुत अच्छी नॉलेज मिलने वाली है। तो duty drawback जो है ड्यूटी रेमिशन स्कीम के अंडर में आती है और ये ड्रॉबैक के माध्यम से लोगों को डायरेक्ट रिफंड करती है उनके बैंक अकाउंट में। जो भी ड्रॉबैक के लिए एलिजिबल होता है और जितने अमाउंट से जितने अमाउंट के लिए एलिजिबल होता है वो सीधा उनके बैंक अकाउंट में क्रेडिट किया जाता है जब आप एक्सपोर्ट कर देते हैं और शिपिंग बिल फाइल कर देते हैं और ईजीएम वगैरह फाइल कर देते हैं। Duty drawback स्कीम जो है ये डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू यानी कस्टम्स डिपार्टमेंट मैनेज करता है और कस्टम डिपार्टमेंट इसका सारा केयर टेकिंग करता है और सारी कंप्लाइंसेस को कस्टम डिपार्टमेंट लागू करता है। तो अब बात करते हैं कि ये बेनिफिट मिलता किसको है। देखिए, ये बेनिफिट जो है मैन्युफैक्चरर एक्सपोर्टर और मर्चेंट एक्सपोर्टर दोनों के लिए दोनों को मिलता है। अगर आप कोई भी एक्सपोर्ट करते हैं और आपका प्रोडक्ट जो है ड्रॉबैक स्कीम के अंडर में कवर है और जितने परसेंटेज में कवर है वो परसेंटेज आप लोगों को मिल जाएगा, फिर चाहे आप मैन्युफैक्चरर हो चाहे आप मर्चेंट एक्सपोर्टर हो। Duty drawback कैलकुलेट कैसे किया जाता है और कौन इसके शेड्यूल तैयार करता है। देखिए, duty drawback कैलकुलेट करने का कोई आ, ऐसा ऐसा सच कोई प्रोसीजर नहीं है। Duty drawback जो है उसका ऑलरेडी शीट तैयार किया जाता है गवर्नमेंट ऑफ India के द्वारा। हर बजट में ये जो शीट है ये रिवाइज़ की जाती है। किसी किसी प्रोडक्ट में ज़्यादा ड्रॉबैक दिया जाता है, किसी प्रोडक्ट में ड्रॉबैक कम कर दिया जाता है। तो जब भी आप लोग एक्सपोर्ट करते हैं तो आप लोगों को अपने प्रोडक्ट को उस लिस्ट के साथ मैच करना होता है और आप उस लिस्ट में जो भी परसेंटेज दिया गया है उस परसेंटेज के हिसाब से आप लोगों को ड्रॉबैक मिल जाता है जब आपका एक्सपोर्ट सक्सेसफुल हो जाता है। और वो जो परसेंटेज है वो आप लोगों के एफओबी वैल्यू के ऊपर कैलकुलेट किया जाता है। जो भी आप लोगों का शिपमेंट का एफओबी वैल्यू होगा उसके ऊपर जो भी गवर्नमेंट ने रेट डिसाइड किया होगा ड्रॉबैक का, उस रेट के हिसाब से आप लोगों को ड्रॉबैक दे दिया जाता है। Duty drawback जो है वो मोस्टली सारे एक्सपोर्टर्स क्लेम करते हैं। सबसे कॉमनली क्लेम किया जाने वाला स्कीम जो है एक्सपोर्ट में वो duty drawback है। आ, लोगों को किसी भी स्कीम के बारे में पता हो ना हो, duty drawback के बारे में सब लोगों को ऑलमोस्ट पता होता ही है। Duty drawback क्लेम किस तरीके से किया जाता है? Duty drawback क्लेम इस तरीके से किया जाता है, जब भी आप शिपिंग बिल फाइल करते हैं, जब आपका एक्सपोर्ट शिपमेंट निकलने वाला होता है तो आप लोगों को एक चेकलिस्ट भेजा जाता है और उसके ऊपर जो भी duty drawback है वो मेंशन किया जाता है आपके सी एच ए द्वारा और आप लोगों को अप्रूवल देनी होती है, हाँ भाई ये ठीक है। इस वहाँ पे आप लोगों को दिख जाता है पहले से ही कि इस परसेंटेज में आप लोगों को duty drawback मिलने वाला है गवर्नमेंट की तरफ से। और अनलाइक किसी और स्कीम जो कि आप लोगों को स्क्रिप्ट के फॉर्म में मिलता है या किसी और तरह से मिलता है, ये जो पैसा है ये आप लोगों को सीधा बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाता है जब आपका एक्सपोर्ट सक्सेसफुल हो जाता है और ईजीएम आ जाता है आपके शिपमेंट का। अब बात करते हैं कि जीएसटी के साथ इसका क्या रिलेशन है। कई लोगों को ये एक कन्फ्यूजन रहता है कि अगर आप लोग जीएसटी क्लेम कर रहे हैं तो आप लोगों को ड्रॉबैक नहीं क्लेम कर सकते या लोअर रेट में आप लोगों को किस तरह का ड्रॉबैक होता है। मेरे को भी काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन आई थी इस मामले में, बट ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप लोग जीएसटी क्लेम कर रहे हैं at the time of filing आ, मतलब जीएसटी वाला शिपमेंट आप लोग भेज रहे हैं। अब आप लोगों को बता दूं कि यहाँ पे दो तरह की शिपमेंट होती है, एक होती है एलयूटी पे शिपमेंट, एक होती है जीएसटी पे शिपमेंट। जब आप एलयूटी पे शिपमेंट भेजते हैं, छोटा सा मैं आप लोगों को और भी देता हूँ, जब आप लोग एलयूटी पे शिपमेंट भेजते हैं तो उसका जो क्लेमिंग जीएसटी क्लेमिंग का प्रोसीजर है वो कंप्लीटली डिफरेंट होता है। और जब जीएसटी पे आप शिपमेंट भेजते हैं और बताते हैं कस्टम को कि ये जीएसटी मेरी लगी है और मैं ये जो है आपके कस्टम से लेना चाहता हूँ वापस, तो वो जो शिपिंग बिल है एज एन एप्लीकेशन काम करता है जीएसटी रिफंड के लिए। और जब आप एलयूटी पे भेजते हैं तो आप लोगों को लिए आप लोगों को एक अलग से एप्लीकेशन देनी पड़ती है जो आप लोगों ने जीएसटी मार्केट से जीएसटी मार्केट में पे करी है उसको क्लेम करने के लिए वापस। क्योंकि एक्सपोर्ट जो है क्योंकि एक्सपोर्ट जो है जीरो रेटेड सप्लाई के अंडर में आता है, मतलब जब आप एक्सपोर्ट करते हैं तो आप लोगों को जीएसटी पे करने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। अगर और अगर आप लोगों ने रॉ मटेरियल परचेस करने में किसी भी तरह का जीएसटी पे किया है तो उसको आप दो माध्यम से क्लेम कर सकते हैं। एक तो आप एलयूटी के माध्यम से उसको क्लेम कर सकते हैं बाद में सेपरेट एप्लीकेशन के द्वारा, या आप डायरेक्ट कस्टम से उसको क्लेम कर सकते हैं showing the GST invoice to the custom, और वो कस्ट जो जीएसटी रिफंड है वो आप लोगों के सीधा अकाउंट जीएसटी में क्रेडिट कर दिया जाता है Customs के द्वारा, जिसका एक अलग पूरा प्रोसीजर है। क्योंकि जब आप जीएसटी पर शिपमेंट भेजते हैं तो आपका जो शिपिंग बिल है वो एज एन एप्लीकेशन काम करता है और आप लोगों को सेपरेट एप्लीकेशन देने की ज़रूरत नहीं पड़ती। कौन सी वो चीज़ों का चीज़ें हैं जिनका ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जब भी आप ड्रॉबैक क्लेम करते हैं, क्योंकि ड्रॉबैक जो है एक बहुत ही कॉमन स्कीम है जो ऑलमोस्ट 99% एक्सपोर्टर्स जिसका फ़ायदा उठाते हैं। तो ड्रॉबैक जब भी आप क्लेम करते हैं तो एक तो जो शिपिंग बिल में डिटेल्स हैं उनका एकदम एक्यूरेट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके डॉक्यूमेंट्स के साथ, यानी आप लोगों के जो इनवॉइस और पैकिंग लिस्ट है उसके साथ बिल्कुल मैच होना ज़्यादा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और शिपिंग बिल के बाद जब ईजीएम फाइल किया जाता है, जो सारे डॉक्यूमेंट्स हैंड ओवर किए जाते हैं शिपिंग लाइन को, तो उस ईजीएम का और शिपिंग बिल का मैच होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये जो सारा प्रोसेस है ये ऑटोमेटेड प्रोसेस है। ईसीएस जो Customs का पार्ट है जो आइस गेट को पूरा गवर्न करता है, ईसीएस में जब ये सारी डिटेल आपस में मैच होती है, आपकी शिपिंग लाइन की डिटेल जो शिपिंग लाइन ने ईजीएम फाइल किया यानी ईजीएम फाइल किया है यानी एक्सपोर्ट जनरल मैनिफेस्ट, और शिपिंग बिल में जो सारी डिटेल फाइल की गई है Customs के द्वारा, वो चीज़ें जब आपस में मिसमैच होती है, जैसे कि हो सकता है आपका कंटेनर नंबर मिसमैच हो, हो सकता है कि आपका सील नंबर मिसमैच हो, हो सकता है कि आपका इनवॉइस नंबर मिसमैच हो, हो सकता है कि वैल्यू मिसमैच हो, तो इनमें से कोई भी चीज़ मिसमैच होती है तब वहाँ पे डिस्प्यूट क्रिएट हो जाता है, जिसके कारण आप लोगों का जो ड्रॉबैक है वो आने में डिले हो सकता है, उसमें आप लोगों को हो सकता है कि बाद में अमेंडमेंट भी करानी पड़े। तो ड्रॉबैक जो है वो जनरली दो महीने के अंदर आ जाता है। वैसे तो कहने की बात है कि दो महीने के अंदर आ जाता है, बट ईजीएम के बाद वो अराउंड दस से बारह दिन के अंदर, दस दस दिन के हफ्ते दस दिन के अंदर वो आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाता है। तो ये duty drawback का एक छोटा सा वीडियो था, मैंने अपनी तरफ से आप लोगों को एक्सप्लेन करने की कोशिश करी है कि किस तरीके से duty drawback जो है एक्सपोर्ट में काम करता है। ये ड्यूटी रेमिशन का पार्ट है और रिसेंटली रॉड टेप भी इसके साथ आ गया है। अब रॉड टेप भी बहुत ज़्यादा क्लेम होने वाला है, तो रॉड टेप के साथ भी आप duty drawback को क्लेम कर सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा आप लोग नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे अब तक बने हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल पे मैं इस तरह के इंपोर्ट एक्सपोर्ट रिलेटेड और Customs रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।